नमस्कार, मैं हूं अर्जुन खजूरी और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दिल्ली के मुख्यमंत्री और Aam Aadmi Party के मुखिया Arvind kejriwal अब एक विवाद में खड़े दिखाई दे रहे हैं। दरअसल Arvind kejriwal की एक वीडियो सोशल मीडिया पर फ्लोट हो रही है और उस वीडियो में Arvind kejriwal वक्फ बोर्ड को लेकर जो बयान दे रहे हैं वो काफी चौंकाने वाला बयान है, जिसको लेकर अब भारतीय जनता पार्टी भी Arvind kejriwal से लगातार सवाल पूछ रही है। दरअसल जो वीडियो इस समय ट्विटर पर वायरल हो रहा है उसमें Arvind kejriwal वक्फ बोर्ड के लिए बोलते हुए कहते हैं कि जब भी जरूरत पड़े आपको, केजरीवाल भी और दिल्ली सरकार भी तन मन धन से पूरी तरह से वक्फ बोर्ड के साथ है। और आगे बोलते हुए Arvind kejriwal उसमें कहते हैं कि बंबई के अंदर इस देश का जो सबसे अमीर आदमी है, यानी कि वो इशारा किया गया था मुकेश अंबानी की तरफ। आगे उसमें Arvind kejriwal कहते हैं कि बताते हैं उसका घर वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी पर बना हुआ है, हमारी सरकार अगर वहां होती तो उसकी प्रॉपर्टी तुड़वा देती। तो ये वीडियो जो है वो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और इसको लेकर अब भारतीय जनता पार्टी लगातार Arvind kejriwal से सवाल पूछ रही है। बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा, जो कि पहले Arvind kejriwal के साथ थे, उन्होंने केजरीवाल से सवाल पूछा है कि अमानतुल्लाह खान वक्फ में घोटाला करके जेल में पड़ा है और ये मुसलमानों को केजरीवाल बना रहे हैं, अंबानी का घर तोड़कर वक्फ को दे देते, वाह रे। आगे उन्होंने केजरीवाल के लिए लिखा है वाह रे मौलाना केजरुद्दीन, ये लिखा गया है कपिल मिश्रा की तरफ से। और आखिरी लाइन में कपिल मिश्रा ने लिखा है गुजरात में क्या-क्या वक्फ बोर्ड को देने का ख्वाब है Aam Aadmi Party का। दरअसल मुकेश अंबानी का अगर फैमिली बैकग्राउंड आप देखें तो वो गुजरात से बिलोंग करते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी ये सवाल उठा रही है कि अगर मुकेश अंबानी की प्रॉपर्टी को ये कह रहे हैं कि वक्फ बोर्ड को दे देंगे, घर उनका तोड़वा देते अगर इनकी सरकार होती, तो गुजरात में जो ये इतनी कोशिश कर रहे हैं वहां पर वोट पाने की, तो गुजरात में क्या-क्या तुड़वाने की साजिश है Aam Aadmi Party की। दरअसल अमानतुल्लाह खान का यहां पर नाम लिया जा रहा है क्योंकि कुछ दिन पहले ही अमानतुल्लाह खान को गिरफ्तार किया गया, हिरासत में लिया गया है। वो भी वक्फ बोर्ड में जो नियुक्तियां हुई उसमें गलत तरीके से, अवैध तरीके से उन नियुक्तियों को किया गया और अमानतुल्लाह खान ने अपने खास लोगों को उसमें भर्ती किया, क्योंकि जो दिल्ली वक्फ बोर्ड है उसके चेयरमैन हैं अमानतुल्लाह खान, जो Aam Aadmi Party के विधायक हैं, और एंटी करप्शन ब्यूरो ने उन पर शिकंजा कसते हुए अभी जो है रेड करने के बाद उनको हिरासत में लिया है अमानतुल्लाह खान को। लेकिन Arvind kejriwal की तरफ से कुछ भी नहीं उससे रिलेटेड कहा जा रहा। बार बार जो है वो आरोप जो लग रहे हैं अमानतुल्लाह खान जिसके जरिए अंदर हैं, उसको लेकर Arvind kejriwal यही कह रहे हैं कि हमारे विधायकों को फंसाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन खुद दिल्ली वक्फ बोर्ड के जो सदस्य हैं वो अमानतुल्लाह खान पर यह आरोप लगा चुके हैं कि कितनी धांधली अमानतुल्लाह खान ने यहां पर मचाई हुई है दिल्ली वक्फ बोर्ड में। और अगर बात की जाए Aam Aadmi Party जो इस समय कुछ मंदिरों में भी जाकर के जो है दर्शन कर रही है, उसको लेकर भी सवाल पूछे जा रहे हैं कि पहले manish sisodia कहते थे कि चुनाव से पहले जो मंदिर जाता है वोट बैंक की राजनीति करता है, अब खुद Aam Aadmi Party क्यों गुजरात के मंदिरों में पहुंच रही है? और जब से वीडियो वायरल हो रहा है, लोग भी लगातार सवाल पूछ रहे हैं उस दिल्ली वक्फ बोर्ड में, जहां अमानतुल्लाह खान एक तरफ शिकंजा कसा हुआ है, भ्रष्टाचार के आरोप उन पर लगे हुए हैं, एंटी करप्शन ब्यूरो उन पर जो है कार्रवाई कर रहा है, और ये वीडियो इस बीच आना, Arvind kejriwal का वीडियो आना कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि वोट बैंक की राजनीति Aam Aadmi Party की तरफ से कैसे की जाती है। और वहीं अगर बात की जाए इस वक्फ बोर्ड की, जो पिछले कुछ दिनों से विवादों में है, इस वक्फ बोर्ड की आपको हिस्ट्री बता दें तो कांग्रेस सरकार ने उन्नीस सौ पचानवे में इसका संशोधन किया था। तब से वक्फ बोर्ड को कई सारी ऐसी शक्तियां मिल गई जिसका दुरुपयोग का आरोप लगातार इस वक्फ बोर्ड पर लगता है। उसी वक्फ बोर्ड को Arvind kejriwal अब ये कह रहे हैं कि घर दे देते। और अगर बात की जाए, वक्फ बोर्ड काफी चर्चा में है इन दिनों। दिल्ली सरकार की एंटी करप्शन ब्यूरो जो ब्रांच है उसने वक्फ बोर्ड से ही जुड़े हुए घोटाले के आरोप में जो ओखला से Aam Aadmi Party के विधायक हैं, केजरीवाल के बेहद करीबी हैं अमानतुल्लाह खान, उनको भी गिरफ्तार किया है। वहीं दूसरी तरफ इसी वक्फ बोर्ड के रिलेटेड एक खबर आपको बताएं, तमिलनाडु के एक हिंदू बहुल गांव जिसकी करीब नब्बे फीसदी जमीन जो है उसको वक्फ बोर्ड की संपत्ति घोषित कर दिया गया था, जिसमें एक पंद्रह सौ साल पुराना मंदिर भी था। तो सोचिए, दुनिया में इस्लाम के आने से पहले के मंदिर पर भी वक्फ बोर्ड किस तरह से अपनी मिल्कियत करके ये दावा कर दे रहा है कि वो प्रॉपर्टी उसकी है। आपको बता दें, वो जो तमिलनाडु का हिंदू बहुल जो गांव है उसकी जमीन कैसे वक्फ बोर्ड ने जो है अपनी संपत्ति घोषित कर दी। दरअसल ये तमिलनाडु का एक ताजा मामला है जो पिछले कुछ दिनों से सुर्खियों में बना हुआ है। प्रदेश के त्रिची जिले के एक हिंदू बहुल गांव जिसका नाम तिरु चेंथुरई है, उसको वक्फ बोर्ड ने अपनी मिल्कियत घोषित कर दिया। और वक्फ बोर्ड ने बोला कि इस गांव की पूरी की पूरी जमीन वक्फ बोर्ड की है, जबकि उस गांव में जो सच्चाई अगर आपके सामने बताएं तो सिर्फ और सिर्फ बाईस मुस्लिम परिवार हैं, जबकि हिंदू आबादी पचानवे फीसदी से भी ज्यादा है। हैरान करने वाली बात यह है कि वहां के मंदिर पर भी वक्फ बोर्ड ने अपनी संपत्ति घोषित कर दिया है। और वहां के गांव वालों का कहना है कि यह मंदिर पंद्रह सौ साल पुराना है, यानी कि दुनिया में इस्लाम के आने से भी पहले का यह मंदिर है। तो तमिलनाडु का ये जो मामला है वो वक्फ बोर्ड को जिस तरह से असीमित शक्तियां दी गई उन्नीस सौ पचानवे में एक्ट ला करके, संशोधन करके, उसका दुरुपयोग का शानदार उदाहरण आप देख सकते हैं। और दिल्ली में भी मंदिरों पर ऐसे ही वक्फ बोर्ड ने अपनी संपत्ति घोषित किया था और कैसे सिर्फ तेरह सालों के अंदर दोगुनी से ज्यादा हो गई वक्फ बोर्ड की जमीन, ये सोचने वाला विषय है। सबसे पहले तो आपको ये जानकारी दे दें कि वक्फ बोर्ड के पास भारतीय सेना और रेलवे के बाद सबसे ज्यादा जमीन है भारत के अंदर, यानी कि जो वक्फ बोर्ड है वो देश का तीसरा सबसे बड़ा जमीन का मालिक है।
Waqf management system of India के मुताबिक आपको बता दें कि इस देश के सभी वक्फ बोर्डों के पास मिलाकर कुल मिलाकर इस समय आठ लाख चौवन हजार पांच सौ नौ संपत्तियां हैं, जो कि आठ लाख एकड़ से भी ज्यादा जमीन पर फैली हुई हैं। और वहीं सेना के पास करीब 18 लाख एकड़ जमीन पर संपत्तियां हैं, जबकि रेलवे की अचल, चल अचल संपत्तियां मिलाकर के कुल 12 लाख एकड़ में फैली हैं। तो अब जो ये आंकड़े जो जानने वाले हैं वो इसलिए चौंका देते हैं क्योंकि साल 2009 की तुलना में देखा जाए तो साल 2009 में वक्फ बोर्ड की संपत्तियां मात्र 4 लाख एकड़ जमीन पर फैली हुई थी और इस समय 13 वर्षों के अंदर कैसे वक्फ बोर्ड की संपत्तियां दोगुनी से ज्यादा हो गई। जो 2009 में 4 लाख एकड़ थी वो 2021-22 आते आते कैसे आठ लाख चौवन हजार एकड़ हो गई और कैसे बढ़ रहा है ये वक्फ बोर्ड की जमीन का ये जो रकबा है किस प्रकार से बढ़ रहा है। दरअसल वक्फ बोर्ड देश भर में जहां भी कब्रिस्तान की घेराबंदी करवाता है उसके आसपास की जो जमीन है उसकी संपत्ति को भी अपना करार दे देता है। हमने पहले भी आपको कुछ रिपोर्ट्स में दिखाया था कैसे अवैध मजारों में नई नई मस्जिदों की इस समय जो है लगातार बनती जा रही हैं और इन मजारों और आसपास की जो जमीन है उस पर वक्फ बोर्ड का कब्जा हो जाता है। हाल ही में दिल्ली के हौज़ खास का भी हमने आपको एग्जाम्पल दिया था हमारे चैनल पर, क्योंकि उन्नीस सौ पचानवे का जो वक्फ एक्ट है वो ये कहता है कि अगर वक्फ बोर्ड को लगता है कि कोई भी जमीन वक्फ की संपत्ति है तो ये साबित करने की जिम्मेदारी उसकी नहीं होगी। यानी कि वक्फ अगर बोल दे हमारी जमीन है, वो उसकी जिम्मेदारी नहीं है उसको साबित करना। जमीन के असली मालिक की ये जिम्मेदारी होगी कि वो बताए कि कैसे उसकी जमीन वक्फ की नहीं है। तो किस प्रकार से जो उन्नीस सौ पचानवे का एक्ट है ये जरूर ये कहता है कि किसी की निजी संपत्ति पर वक्फ बोर्ड अपना दावा नहीं कर सकता, लेकिन ये किस प्रकार तय होगा कि ये संपत्ति निजी है और जिस पर भी वक्फ बोर्ड हाथ रखेगा वो वक्फ बोर्ड को साबित करने की जिम्मेदारी नहीं है कि वो जमीन उसकी है, बल्कि जमीन के असली मालिक को यह दिखाना है कि वो जमीन वक्फ बोर्ड की नहीं है। तो उसका फायदा हमेशा से वक्फ बोर्ड लेता है। सारे कागज और सबूत लोगों को देने पड़ते हैं जो अब तक उसका दावेदार रहा है। और ये कौन नहीं जानता कि इस देश में कई परिवारों के पास जमीन के पुख्ता कागज नहीं होते हैं, वो बरसों से उनके पूर्वजों की वो जमीन रहती है और वक्फ बोर्ड इसी चीज का फायदा उठाता है, क्योंकि वक्फ बोर्ड को जमीन पर कब्जा करने के लिए किसी भी तरह का कोई कागज नहीं देना है। और ये केजरीवाल उसी के नाम पर राजनीति कर रहे हैं कि वक्फ बोर्ड को अंबानी की संपत्ति दे देंगे, और वहीं किसी भी संपत्ति को वक्फ की संपत्ति बता दिया जाता है तो आप उसके खिलाफ कोर्ट भी नहीं जा सकते, आपको वक्फ बोर्ड से ही गुहार लगानी होगी। वक्फ बोर्ड का जो फैसला आएगा अगर वो आपके खिलाफ आया तब भी आप कोर्ट में नहीं जा सकते, तब आपको वक्फ ट्राइब्यूनल में जो है आप जा सकते हैं। तो आप सोचिए इस देश के अंदर उन्नीस सौ पचानवे में जो ये कानून लाया गया, इसके बाद से वक्फ बोर्ड ने कैसे इस कानून का फायदा उठाया और उसकी गलतियां आज भी जो है कई सारे लोग इस देश के अंदर भुगत रहे हैं। तमिलनाडु की हाल ही में हमने आपको एग्जांपल बताई, जहां पे पचानवे फीसदी हिंदू रहते हैं, वहां पर नब्बे फीसदी गांव को वक्फ बोर्ड अपना जो है अपनी जमीन डिक्लेयर कर देता है। अब यहां पर जरूरत है केंद्र सरकार को भी कि वक्फ बोर्ड के नाम पर जो ये देश के अंदर जमीनों पर कब्जा किया जा रहा है, कहीं पर भी सरकारी जमीन पर कब्रिस्तान बना दिया जाता है और उसके बाद उसके आसपास का जितना भी इलाका होता है वक्फ बोर्ड कहता है कि ये हमारा इलाका है, क्योंकि वक्फ बोर्ड ने जिस पर हाथ रख दिया कि ये हमारा एरिया है, ये हमारी जमीन है, वक्फ बोर्ड को उसके लिए कोई कागज देने की जरूरत है ही नहीं। ये है हमारे देश का उन्नीस सौ पचानवे में लाया गया संशोधन के बाद वक्फ एक्ट, जिसका नाजायज फायदा कितने सालों से उठाया जा रहा है। लेकिन अब लोग लगातार इस वक्फ एक्ट में संशोधन करने की मांग कर रहे हैं, इसको बैन करने की मांग कर रहे हैं, क्योंकि अगर बात की जाए तो लगातार पिछले कुछ समय से काफी ज्यादा देखा जा रहा है कि कैसे वक्फ बोर्ड नाजायज इस एक्ट का फायदा उठा करके देश में जो है अब जमीनों पर अवैध कब्जा कर रहा है। लेकिन इसी बीच केजरीवाल का एक वीडियो आना जिसमें वो कहते हैं कि दिल्ली की Aam Aadmi Party सरकार और Arvind kejriwal वक्फ बोर्ड के साथ तन मन धन के साथ जो है खड़े हुए हैं, ये कई सारे सवाल खड़ा करता है। तो क्या arvindkejriwal अब इसको लेकर जनता के बीच जवाब देंगे या फिर चुप्पी साधे रखेंगे, जैसे उनके दो विधायकों पर दोषी करार दिए गए हैं दंगा भड़काने के आरोप में, अमानतुल्लाह खान जो अंदर हैं, सत्येंद्र जैन जो अंदर हैं, उसको लेकर जो चुप्पी नहीं तोड़ी जा रही, क्या इसी प्रकार चुप्पी नहीं तोड़ेंगे arvindkejriwal? इसको लेकर आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।